किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। अगर आपकी फसल में कोई भी कीट या इल्ली लगती है और आप मार्केट में कोई दवाई खरीदने जाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि आजकल मार्केट में सैकड़ों प्रकार की कीटनाशक उपलब्ध हैं, तो आप सही कीटनाशक का सिलेक्शन नहीं कर पाओगे। तो इस वीडियो में हम आगे बात करेंगे कि सिजेंटा कंपनी की एम्पलीगो डाले या फिर बायर कंपनी की वाइगो। सिजेंटा की एम्पलीगो और बायर कंपनी की vayego kitnashak में से अच्छी कीटनाशक कौन सी है और कौन सी कीटनाशक का रिजल्ट हमें ज़्यादा मिलेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके उसके पास आई घंटी के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नए वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब हम सबसे पहले तो इन दोनों दवाओं के बारे में स्पेशल बात करते हैं, उसके बाद यह निष्कर्ष निकालेंगे कि इन दोनों में से बेस्ट रिजल्ट किस दवाई का मिलेगा। तो अगर एम्पलीगो के बारे में बात करें तो एम्पलीगो में पहला टेक्निकल होता है क्लोरेंट्रानिलीप्रोल दस प्रतिशत और दूसरा टेक्निकल होता है लेमड़ा साइलोथ्रिन पाँच प्रतिशत। यह दवाई जेरसी फॉर्मुलेशन में आती है। किसान भाइयों, एम्पलीगो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड है, मतलब कि यह एक साथ कई प्रकार की इल्लियों को मार देती है। यह दवाई अंडे, लार्वा और इल्ली तीनों को ख़त्म कर देती है। इसके अलावा एम्पलीगो में ट्रांसल्यूमिनार एक्शन भी है, मतलब कि पत्तियों की ऊपरी सतह पर स्प्रे करने पर पत्तियों की निचली सतह पर लगने वाले कीट भी खत्म हो जाते हैं। एम्पलीगो मुख्य रूप से चने की इल्ली, सेमी लूपर, तना छेदक, तंबाकू इल्ली, अमेरिकन इल्ली, गुलाबी सुंडी, लीफ फोल्डर और फल छेदक को आसानी से कंट्रोल कर लेती है और आपको एक एकड़ में 80 एम एल एम्पलीगो का प्रयोग करना चाहिए। और एम्पलीगो का स्प्रे करने के बाद 15 से 20 दिनों तक आपको अपनी फसल में बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेगा। अब अगर बायर की vayego kitnashak के बारे में बात करें तो वाइगो में टेक्निकल होता है टेट्रानेलिप्रोल अठारह पॉइंट अठारह प्रतिशत। यह दवाई एससी फॉर्मुलेशन में आती है। किसान भाइयों, वाइगो भी ब्रॉड स्पेक्ट्रम और सिस्टमेटिक कीटनाशक है, मतलब यह दवाई अकेली ही कई प्रकार के कीटों पर कंट्रोल कर लेती है। इसके अलावा इस कीटनाशक में जाइलम एक्शन भी है, मतलब कि नई पत्तियों को भी यह दवाई कीटों से बचाती है और वाइगो में भी ट्रांसल्यूमिनार एक्शन है। इसके अलावा यह एक रूट सिस्टमेटिक कीटनाशक भी है, मतलब कि अगर आप इस दवाई की ड्रेंचिंग करोगे फिर भी आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा।
और वायेगो मुख्य रूप से तंबाकू इल्ली, पत्ता लपेट मतलब कि लीफ फोल्डर, तना छेदक, stem borer, semi looper, girdle beater और चने की इल्ली को आसानी से कंट्रोल कर लेती है। किसान भाइयों, आप लगभग सभी प्रकार की फसलों में फ्लावरिंग स्टेज को छोड़कर किसी भी स्टेज में वायेगो का स्प्रे कर सकते हो और वायेगो का डोज रखना चाहिए 100 एम एल प्रति एकड़। और स्प्रे करने के बाद 15 से 20 दिनों तक आपकी फसल में वायेगो का बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। तो किसान भाइयों, यह तो हमने बायर कंपनी के vayego kitnashak और सिजेंटा कंपनी के Ampligo kitnashak के बारे में बात कर ली है। चलिए अब बात करते हैं कि इन दोनों में से कौन सी कीटनाशक का प्रयोग हमें करना चाहिए, कौन सी कीटनाशक हमें अच्छा रिजल्ट देगी। तो किसान भाइयों, एम्पलीगो में जो टेक्निकल है क्लोरेंट्रानिलीप्रोल और लेमड़ा साइलोथ्रिन, ये दोनों टेक्निकल काफ़ी ज़्यादा पुराने टेक्निकल हैं, इसलिए बहुत से क्षेत्रों में कोराजन, वेस्टिकोर, कवर और एम्पलीगो का प्रयोग अधिक करने के कारण कीट और इल्लियों में क्लोरेंट्रानिलीप्रोल के प्रति रेजिस्टेंस पैदा हो गई है, इसलिए बहुत से क्षेत्रों में एम्पलीगो का रिजल्ट नहीं मिल रहा है। जबकि बायर की वायेगो में जो टेक्निकल है टेट्रानिलीप्रोल, यह मार्केट में बहुत ही नया टेक्निकल है। इस टेक्निकल के रूप में आपको और किसी भी कंपनी की दवाई नहीं मिलेगी, इसलिए इस दवाई का रिजल्ट आपको एम्पलीगो से बेहतर मिलेगा। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूं कि अगर आपके क्षेत्र में इल्लियों का ज़्यादा अटैक हो रहा है तो आप बायर कंपनी की vayego kitnashak का प्रयोग करें। लेकिन अगर आपके क्षेत्र में क्लोरेंट्रानिलीप्रोल टेक्निकल के प्रति इल्लियों में रेजिस्टेंस पैदा नहीं हुई है तो आपको एम्पलीगो का भी अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, लेकिन एम्पलीगो थोड़ी सस्ती भी मिलेगी और वायेगो थोड़ी महंगी मिलेगी। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने बात की है कि हमें बायर कंपनी की वायेगो और सिजेंटा कंपनी के Ampligo kitnashak में से कौन सी कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।